हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? First of all thank you all of you, thank you from bottom of my heart. आप सब लोग मुझे इतना प्यार करते हैं, इतनी केयर करते हैं। आ, मतलब सच बताऊं तो मुझे कई कई बार लगता है कि मैं इतने प्यार के लायक हूं भी या नहीं, बट आप सब लोग मुझे बहुत रिस्पेक्ट देते हैं और आप सब लोगों की दुआएं काम आई हैं बेटा। मैं रिकवर कर गया हूँ काफ़ी हद तक, 90% रिकवरी हो चुकी है। कल मेरे को कोई फीवर नहीं आया, आज भी मैं एकदम नॉर्मल फील कर रहा हूँ। और मुझे था कि आज चाहता तो लेक्चर ले सकता था, बट the thing was कि मुझे लगा एक आध दिन और रेस्ट करना चाहिए, है ना, जल्दबाजी ठीक नहीं है। तो मैंने आज रेस्ट किया है, काफ़ी हद तक अब ठीक लग रहा है। कल से हम क्लासेस को स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो जैसा एज यूजुअल जो हमारा चल रहा था, YouTube पे डीएसए की क्लासेस आपकी आती रहेंगी और जो पेड बैच में डिजिटल चल रहा है वो कल से स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। मैं कोशिश करूंगा थोड़े लंबे लेक्चर ले सकूं, ओके। और बट ठीक है, धीरे धीरे हम स्पीड पिकअप करेंगे, थोड़ा अच्छे से रिकवरी हो जाएगी। अभी भी मतलब प्रॉपर तो मैं ठीक नहीं हूँ, बट इस, इस हद तक हो गया हूँ कि मैं मतलब क्लासेस को रिज्यूम कर सकूँ, है ना। ऐसे अननेसेसरी इतना टाइम वेस्ट करने का कोई लॉजिक नहीं है। अच्छा, एक दो बातें और करता हूँ आप लोगों के साथ। अ, मेरे पास बहुत स्टूडेंट्स के ईमेल आ रहे हैं कि सर क्या दोनों कोर्सेज हम लोग ले लें? अ, मतलब अ, जो भी है आजकल मुझे पता है सब डाल रहे हैं वीडियो, सब मतलब कोर्सेज लॉन्च करते जा रहे हैं, तो computer science भी कर लें और डीए भी कर लें, क्या दोनों साथ साथ पैरेलली चलाएं, मतलब ठीक रहेगा कि नहीं रहेगा? आपको मैं बस, मैं ज़्यादा नहीं कहूँगा, मैं आपको एक बस रियलिटी बताता हूँ, एक रियलिटी चेक देता हूँ, उसके बाद आप लोग अपने आप डिसाइड करना क्या आपको करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए। देखो अभी फिलहाल ऐसे मान करके चलो आपका ब्रेन है बिल्कुल खाली, इस टाइम आपके ब्रेन में कुछ नहीं है, तो जो भी इंफॉर्मेशन आएगी वो बहुत स्पीड से आपके ब्रेन में फीड इन होती जाएगी, आपको दिक्कत महसूस नहीं होगी। तो होगा क्या कि आप बहुत जल्दी चीज़ों को ग्रैब करेंगे और आपको लगेगा कि ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, सब कुछ ठीक ठाक चल रहा है। ऐसे एक महीना बीतेगा, दो महीने बीतेंगे, लगभग दो तीन महीने के बाद जो भी आप समझ लो, मतलब कुछ एक सबसीक्वेंट टाइम के बाद, जो जनरली होता है मेरे को स्टूडेंट्स बताते हैं, मैं अपने एक्सपीरियंस से आपको बता रहा हूँ, क्वेश्चन उठाएंगे, ठीक है, जो भी फर्स्ट सब्जेक्ट पढ़ा था आप लोगों ने, discrete mathematics करा, क्वेश्चन उठाया, सॉल्व नहीं हुआ, उस पॉइंट ऑफ टाइम पे लगेगा बहुत बड़ा धक्का कि मेरी डायरेक्शन गलत है, मैं पढ़ता तो जा रहा हूँ लेकिन आगे आगे बढ़ता जा रहा हूँ, पीछे वाला सारा छूटता जा रहा है, पीछे सारा मैं भूलता जा रहा हूँ।
और वो टाइम होता है रियलिटी चेक, तब आपको पता लगेगा कि रिवीजन बहुत ज़रूरी है। क्योंकि वही बात है बेटा, ऐसे कोई भी बोलता रहे करते रहोगे ऐसे कोई फायदा नहीं होता। जब तक एक धक्का नहीं लगता ना, तब तक आदमी को समझ नहीं आती चीज़ें। उस टाइम पे बहुत बड़ा धक्का लगता है और धक्का लगने के बाद फिर आदमी सीधा होता है। जो भी स्टूडेंट पढ़ रहे हैं उनका दिमाग सेट होएगा कि नहीं, रिवीजन करनी पड़ेगी। और फिर आपके जिम्मे तीन चार काम सीधे इकट्ठे आ जाएंगे। पहले तो क्या था, सिर्फ लेक्चर्स लगा रहे थे, उसको रिवाइज कर रहे थे, लेक्चर लगा रहे थे, रिवाइज कर रहे थे, बस वही सब चल रहा था। एकदम ऐसे लग रहा था कि स्मूथ लाइफ है, कोई दिक्कत नहीं, कोई परेशानी नहीं, बहुत आराम से सब चल रहा है। बट उसके बाद क्या होगा, जब एक आपको धक्का लगेगा, उसके बाद लेक्चर लगाने हैं, उसके नोट्स बनाने हैं, उनको रिवाइज करना है, पुराना रिवाइज करना है, साथ साथ लगेगा कि हाँ जी पी वाई क्यूज ऑफ कोर्स करने पड़ेंगे, ठीक है। तो चार पांच काम इकट्ठे एकदम स्टार्ट हो जाते हैं। शुरू शुरू में again and again I am saying, starting starting में एक महीना दो महीना कोई प्रेशर नहीं होएगा, कुछ नहीं होगा, सब स्मूथली चलेगा। दो तीन महीने के बाद जब आपके सब्जेक्ट्स कंप्लीट हो जाते हैं, एक दो सब्जेक्ट हो जाते हैं, तो उनको साथ साथ रिवाइज भी करना है, नया भी पढ़ना है, पी वाई क्यूज भी करने हैं, सब कुछ इकट्ठा होकर के काम बहुत ज़्यादा एकदम बढ़ जाता है। और उस पॉइंट ऑफ टाइम पे संभलना भी बहुत मुश्किल होता है और बहुत सारे स्टूडेंट्स उसी टाइम पे क्विट करके भाग जाते हैं, भाई हमसे नहीं होगा, ठीक है। और फिर धीरे धीरे फिर और सोचो, और और सब्जेक्ट्स पढ़ते जाओगे, फिर पुराना और और ज़्यादा रिवीजन इकट्ठी होती चली जाएगी, क्योंकि सब काम पैरेलली करना है। ऐसे नहीं होता कि आप सिर्फ क्लासेस लगाए जा रहे हो, नोट्स बनाए जा रहे हो, उन्हीं को रिवाइज करे जा रहे हो, बस हो गया काम। नो, नॉट एट ऑल, ठीक है। ये कॉम्पिटिटिव एग्जाम को तैयार करने का तरीका नहीं है बेटा। पैरेलली सब कुछ करना पड़ेगा, रिवीजन भी करनी पड़ेगी, पी वाई क्यूज भी करने पड़ेंगे, पिछले सब्जेक्ट जो पढ़ लिए उसके भी, अब जो नए कर रहे हो उसके भी, सब कुछ इकट्ठा करके चलना पड़ता है, ठीक है। तब जाकर के आप एक you can say एक कॉन्फिडेंट गेट एस्पिरेंट बन पाएंगे। और जब दिसंबर जनवरी आएगा, उस पॉइंट ऑफ टाइम पे आप एकदम शांति के साथ खड़े होगे टिक के कि हाँ जी मेरे को चीजें आती हैं। नहीं तो क्या होगा, अभी जैसे चला रहे हो चलते जाओगे चलते जाओगे, जब आएगा नवंबर दिसंबर, फिर तुम्हारी आंखें खुलेंगी और लगेगा कि बहुत देर हो गई, बहुत देर हो गई, अब कुछ नहीं हो सकता। समझ रहे हो? तो वो वो टाइम खराब ना हो, इस चक्कर में आपको स्टार्टिंग से ही रिगरस प्रॉपर एक ढंग से मेहनत करनी पड़ती है। अब आप खुद से डिसाइड करो कि आप ये सारा काम इकट्ठा दो टॉपिक्स मतलब गेट के पहले तैयार कर लोगे। अगर लगता है कि तुम्हारे अंदर ये पोटेंशियल है कि तुम कर सकते हो, then you should go for it, ठीक है। अदरवाइज मेरे हिसाब से कोई फायदा नहीं है। एक पे स्टिक करो ढंग से और उसी पे मेहनत करो, अगर आपको लगता है कि you are sure A I M L में ही जाना है, मेरे को और कहीं नहीं जाना, और मैंने वीडियोस देखे हैं, जैसे मैंने आपको कहा था एंड्रयू एनजी का है चैनल है, यूट्यूब चैनल है, उनको जा करके देखो। स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी में आई थिंक वो प्रोफेसर हैं और बहुत अच्छे अच्छे स्टार्टअप्स में उन्होंने काम किया है। आप उनका देखो, एक बार समझो, पढ़ो। आईआईटी बॉम्बे में मैं जब था तो यही सब रिकमेंड करते हैं, तो देख के एक बार समझो क्या लग रहा है आपको कि आपके लिए रीचेबल है, आप चीज़ें कर सकते हैं, then you should go for it. ये एडवांस टॉपिक्स है, मैं सीधी बात दोबारा से बताता हूँ आप लोगों को, मैंने पहले भी बताया था लेकिन एक बार फिर से बताता हूँ। आप सब कुछ छोड़ो, मेरे से इतनी बात करो, ये तो अभी स्टार्ट हुआ है, अभी हाल फिलहाल में ट्रेंड आया है ए I am L का बीटेक में, है ना। कई कई यूनिवर्सिटीज, प्राइवेट यूनिवर्सिटीज बीटेक करा रही हैं ए I am L में स्पेशलाइजेशन के साथ, है ना। तो अब अब शुरू हुआ है, उससे पहले तक तो बेटा ये सब्जेक्ट्स बीटेक में टच भी नहीं होते थे, है ना, डायरेक्ट एमटेक में आते थे। पीजी लेवल का सिंपल बात करूं तो पीजी लेवल के कोर्सेज है ए I am L, ये ग्रेजुएशन लेवल के कोर्सेज नहीं है क्योंकि ये एडवांस लेवल के हैं, है ना। एडवांस प्रॉपर मैथमेटिक्स आपको आनी चाहिए, प्रोबेबिलिटी स्टैटिस्टिक्स बहुत अच्छे से होनी चाहिए, लीनियर अलजेब्रा बहुत अच्छे से आना चाहिए आपको, मतलब एकदम टिप्स पे होना चाहिए। उसके बाद उन सब की एप्लीकेशन आप वहां पे जा करके देखोगे। तो अगर ये इतने बेसिक्स आपके ढंग के नहीं है तो एकदम आप एडवांस नहीं कर सकते, समझ रहे हो। और ये बेस बनाने में टाइम लगता है, यूं नहीं होता कि तुमने आज एक, आज प्रोबेबिलिटी स्टैटिस्टिक्स खत्म किया, पूरा एडवांस लेवल का सब कुछ पढ़ लिया और अगले दिन से आप ए एम एल करोगे और आपको आ जाएगा। बहुत मुश्किल हो जाता है बेटा। एक होता है कंसेप्ट को पढ़ना, एक होता है उसको समझना, और एक होता है उसको क्वेश्चन सॉल्व करने। बहुत डिफरेंस है इन सब चीजों में, ठीक है। तो एक बार ही पढ़ के, एक बार समझ के एकदम चीजें दिमाग में नहीं घुसती, टाइम लगता है मैच्योर होने में, चीजों को समझने में, बैक ऑफ द माइंड में फिट होने में टाइम लगता है, ठीक है। और फिर उसके बाद आप जाकर के चीजों को अप्लाई कर सकते हो। तो ये सब बेसिक मैथमेटिक्स की ही एप्लीकेशंस हैं, ठीक है। तो ये सब एप्लीकेशंस करने के लिए आपकी पहले ये सब चीजें बहुत स्ट्रांग होनी चाहिए। और एकदम से आप सोचो कि अभी चुटकी बजा के स्ट्रॉन्ग करके ऐसे कर जाऊंगा, नहीं होगा। सिंपल भाषा में बात करो ना, अंग्रेजी की किताब पढ़ के तुम अंग्रेजी बोल जाओगे क्या? नहीं बोल सकते, ठीक है ना। तो वो, वो चीजें माइंड में फिट करनी, और ऑफकोर्स सीखोगे भी उसी से ही, बुक से ही सीखोगे, लेकिन इमीडिएट बेसिस पे नहीं सीखोगे ना, टाइम लगता है। आपने बुक से पढ़ा, आपने सब कुछ सीखा, ग्रामर सीखी, सब कुछ सीखा, उसके बाद बोलने में टाइम लगता है। ऐसे नहीं होता कि एकदम आज पढ़ी और कल बोलना शुरू कर दोगे, नहीं। वही चीज है मैथमेटिक्स में हमेशा बोलता हूँ, एकदम ऐसे नहीं आएगी कि एकदम आपने करो और एकदम हो गया और एकदम आगे बढ़ गए, नहीं, ठीक है। तो ठीक है, आपकी जो इच्छा है, जैसे आप चलना चाहते हो आप चल सकते हो, but the basic fact is इन सब चीजों को ऐसे हल्के में मत लो कि हाँ जी बहुत ईजी है, बहुत आराम से हो जाएगा। आप लोगों की हार्ड अर्न मनी है, आप लोगों की क्या आपके पेरेंट्स की हार्ड अर्न मनी है, मैं नहीं चाहता कि वो वेस्ट होए, और मैं सिर्फ और सिर्फ स्टूडेंट्स का भला चाहता हूँ और कुछ नहीं चाहता। तो इसलिए सोच समझ के डिसाइड करना, जल्दबाजी में डिसीजन मत लो कि हाँ जी दोनों कोर्सेज में एनरोल कर लेते हैं, दोनों साथ साथ चलाते हैं, दोनों पैरेलली करते जाएंगे, सब होता चला जाएगा, नहीं।
ऐसा नहीं होता, ठीक है। गेट की तैयारी है, कोई मजाक नहीं है। और अगर आपको लगता है कि हाँ जी मैं सब कुछ पैरेलली चला लूंगा, क्वेश्चंस भी प्रैक्टिस कर लूंगा, या, है ना, मैं पी वाई क्यूज भी कर लूंगा, और जो सब्जेक्ट चल रहा होगा, लेक्चर लग रहे होंगे वो लेक्चर्स भी लगाता चला जाऊंगा, उसकी लेक्चर्स की रिवीजन भी करता चला जाऊंगा, पुराने सब्जेक्ट की भी रिवीजन करता चला जाऊंगा, सारा कुछ सब कर लूंगा, जाओ भाई करो, फिर तो तुम्हारे को कौन रोक सकता है भाई, ठीक है। तो मैं वर्चुअली आपके साथ हैंडशेक करता हूँ भाई, you are very genius person और आप बहुत कुछ कर सकते हो लाइफ में, you should go for it, ठीक है। अदरवाइज आराम से देखो, सोचो, समझो, ठंडे दिमाग से डिसाइड करो कि किस तरफ जाना है। अगर आप श्योर हो ए I am L की तरफ जाओ, अगर आप श्योर नहीं हो, आप डायलेमा में हो कि पता नहीं मेरे को समझ आएगी नहीं आएगी, या मेरे को करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, then you should go for GATE CSE। सीधी बात है, सीएससी से आप ए I am L में आ पाओगे, उल्टा नहीं चलेगा, सीधी बात है। ए I am L से सीएससी में नहीं घुस सकते, सीएससी से ए I am L में घुस सकते, ठीक है। तो इस बात को अच्छे से समझ लो और सीएससी की तैयारी करो और उसके हिसाब से फिर आगे देख लेना। फिर उसके बाद जब आप एमटेक करने के लिए जाओगे तो आपके पास सारे ऑप्शंस खुले हैं, जिस फील्ड में जाना है, सिस्टम फील्ड में जाना है सिस्टम फील्ड में जाओ, है ना, या फिर थ्योरेटिकल computer science में जाना है वहां जाओ, ए I am L में जाना है वहां जाओ, जहां जाना है जो करना है आप, आपके लिए फुल फ्रीडम हो जाएगी। आप जहां घुसना चाहो वहां घुस सकते हो। CSE is you can say एक जनरलाइज्ड है, MTech CSE is a generalised thing. आप जिसमें भी स्पेशलाइजेशन चाहते हो, जो भी सब्जेक्ट लेना चाहते हो, आपको फुल छूट मिलेगी। लेकिन on the contrary A I M L M tech अगर आप करोगे तो फिर वही सब्जेक्ट्स आपको लेने पड़ेंगे, उसी तरफ ही चले जाओगे आप, वापस सिस्टम सब्जेक्ट्स की तरफ या और कहीं आप नहीं जा सकते, ठीक है। तो ये एक रेस्ट्रिक्शन है वहाँ पे, ठीक है। I hope मैं आप लोगों को चीजें समझा पाया हूँ अच्छे से। और अब आप लोग अच्छे से सोचिए कि क्या दोनों पैरेलली चलाने का कोई सेंस बनता है तो चलाओ। हाँ, एक बात और बताता हूँ, जब रिवीजन करनी होगी ना तो आंखें तुम्हारी बहुत खुल जाएंगी। दिसंबर जनवरी में पता लग जाएगा अच्छे से। दिसंबर जनवरी तो बहुत बाद की बात कर रहा हूँ, सितंबर अक्टूबर आते पता लग जाएगा कि दो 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 चीजें मैंने साथ चलाई हैं। <laughs> पता है कितना इकट्ठा हो जाएगा काम करने को, आप सोच भी नहीं सकते। ठीक है, खैर जो आपको ठीक लगता है, आपकी सोच, आपकी स्ट्रेटेजी, जैसे आपको लगता है आप कर सकते हो। बट मैंने आपको एक शीशा दिखाना था, मैंने आपको एक मिरर दिखा दिया आपके सामने, ठीक है। वीडियो अच्छा लगा प्लीज लाइक करना, अपने फ्रेंड के साथ शेयर जरूर करना। Thank you so much, bye bye. अच्छा एक बात और बेटा, अगर आप मुझसे पढ़ना चाहते हैं, मेरे भी पेड कोर्सेज चलते हैं, जस्ट इन्फॉर्मेशन के लिए आपको बता रहा हूँ, सिर्फ triple five is the cost. अगर आप लेना चाहते हैं तो आप बिल्कुल टेंशन फ्री होकर के ले सकते हैं। discrete mathematics ऑलरेडी कंप्लीटेड है, toc ऑलरेडी कंप्लीटेड है, रिकॉर्डेड सेशंस है, लाइव सेशंस नहीं है ये, और डिजिटल अभी चल रहा है, ठीक है। एक्चुअली ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ जनवरी से मैंने ये लॉन्च किया था, बट मेरी तबीयत खराब होगी जिसके कारण मैं लेक्चर्स को कंटिन्यू नहीं कर पाया था। तो कल से अब आपके नॉर्मल डेली एक एक लेक्चर आता रहेगा। मैं पूरा दिन सोचता हूँ बेटा और एक रिकॉर्डिंग करता हूँ सुबह चार बजे उठ के, तो आप सोच सकते हो क्या कंटेंट होगा और क्या लेवल होगा उसका बनाने का, है ना। और अगर आपको लेक्चर्स आप टाइम है अगर आपके पास, तो आप मेरे YouTube चैनल से भी पढ़ सकते हैं, मैंने पूरा कंटेंट फ्री ऑफ कॉस्ट उस पर डाल रखा है, ठीक है।
लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Website भी है, अगर आप computer पे देखना चाहते हैं तो वो भी कर पाएंगे, computer लैपटॉप पे, या फिर android app भी है, मोबाइल पे देखना चाहते हैं आप देख सकते हैं। बिल्कुल टेंशन फ्री होकर के अकाउंट बनाइए, अपना जो भी कोर्सेज देखने हैं आप वो देखिए। मैं इस बात की गारंटी लेता हूँ कभी भी मेरी तरफ से आपको कॉल नहीं जाएगा, ठीक है। मेरे पास कोई सेल्स टीम नहीं है, मैं कोई मतलब मैं अकेला आदमी अपना काम करता रहता हूँ। तो आप ये चीज़ तो आप क्या सोच सकते हैं कि मेरे पास इतना टाइम तो नहीं होगा ऑफ कोर्स कि मैं आप सब लोगों को फ़ोन कर करके बोलूँ कि कोर्स परचेज करो, ऐसा करो वैसा करो। वो ऐसा कभी नहीं होगा, आपकी प्राइवेसी के साथ कभी कोई उस तरीके का काम कभी नहीं होगा। तो आप बिल्कुल टेंशन मत लेना, आप एटलीस्ट डाउनलोड करिए, ऐप डाउनलोड कीजिए, कोर्सेज देखिए, कॉल कभी नहीं आएगा, टेंशन मत लेना, ठीक है। Okay, thank you so much, bye bye.